तो फाइनली धंश्री जग गई थी और इनकी फोटोज क्लिक करनी थी तो हम इने अजीब अजीब तरीके की आवाजे निकाल के और इनके सामने अजीब अजीब तरीके के एक्स्प्रेशन लगा रहे थे ताकि ये मुस्कुराएं और अच्छी सी स्माइल दे दे फोटो के ल और सब लोग लगे पड़े थे कि धंश्री कैसे भी बस एक अच्छी सी स्माइल दे दे ताकि उनके ये जो बाल हैं बर्थ के इसके साथ में उनकी एक दो अच्छी पिक्चर निकला है उसके बाद तो इनको गंजा होना था तो मैं बहुत कोशिश कर रही थी और एक जो माह होती है वो मतलब पूरा जोड लगा देती है कि लाइक उसका बच्चा किसी भी तरीके से अच्छा दिखे और बच्चा बहुत अच्छे से स्माइल करें बस मैं यहां पर वही काम कर रही हूं और फाइनली मैंने धंश्री को हसाया और उनकी बहुत अच्छी अच्छी सी फ चोड़ी चोड़ी क्लिप है और कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड की गई है तो यह मैंने रिकॉर्डिंग नहीं किया जो अच्छी जो भाईया फोटोस खीच रहते जिनको बुलाया था फोटोग्राफर को उन्हीं को दे दिया था हमने अपना कैमरा गोप्रो तो उन्होंने जितनी क्लिप बना पाए वो साथ में ही तो उतनी क्लिप आपको इस में देखने को मिलेंगी बाकी जो मैंने मेरे अभधीजी से और मेरे बहनों से जो अपने फॉन में रिकॉर्डिंग कर आई है वो सारे क्लिप में अपलोड कर दूँगी तो आप धन्श्री को देख सकते मैंने इनका जो फ्रॉक इनको पनाया यह थोड़ा सा ओवर साइज हो गया है तो यह भागा हुआ जा रहा है धर उदर तो इसको मैं ठीक करूंगी बट नैचरली यह बहुत ही प्यारी लग रही थी और मुझे पता नहीं था परना तो मैं फिर इनके और भी आउट्पिट निकाल के रखती तो इस रूम में सड़नली वो आ गये थे फोटो क्लिक करने के लिए फिर मैं थोड़ी दिर बाद दूसरी जगा पे मैंने फोटो इन बहुत प्यारे प्यारे और अगर चीक की आवाज निकालो तो धंश्री को बहुत अच्छा लगता है आची आची की आवाज निकालो तो बहुत हसने लगती है I don't know मेरी बेटी ही इस तरीके से खुश होती है चीक वाली आवाज पर आप में से किसी का बेवी है जो चीक मार बहुत जादा फुश होता है और हसने लगता है उसको लगता है कि पता-झी इसका प्रक्रिया है क्या है कॉन सा साउंड है और बाकि पीछे सब लोग तयार हो रहे हैं अपना नहा करके आ रहे हैं तो हम मेरे घर पे अब फंगम हो रही थी उस रेंट-ई और बाकी धीरे धीरे जो भी चीज़े होती रहेंगी वो मैं आपके सार शेयर करती रहूंगी तो अब मैं जा रही हूं मेरे स्टूडियो में जहां पर धन्श्री का फोटो शूट कराना है मुझे तो आप देखते रहे हैं दोस्तो